हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ई पास के बारे में। तो अगर आप झारखण्ड से हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूँ कि किस प्रकार से आप ई पास बना सकते हैं। तो दोस्तों, अभी हाल ही में झारखण्ड सरकार ने लॉकडाउन की घोषणा कर दी है, जिसका नाम सुरक्षा सप्ताह दिया गया है। और इसमें आप कहीं भी टू व्हीलर या फोर व्हीलर से कहीं भी ट्रेवल करना चाहते हैं या फिर कहीं जाना चाह रहे हैं अपने राज्य अपने राज्य या राज्य से बाहर या फिर किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाना चाह रहे हैं, आपको ई पास बनाना अनिवार्य होगा। तो आइए इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि किस तरह से आप ई पास बना सकते हैं और उसमें क्या-क्या ऑप्शन दिया गया है और क्या-क्या कठिनाई हो रही है, स्टेप बाय स्टेप जानते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलिएगा, जिससे कि अन्य दूसरे लोगों को हेल्प हो सके और वो भी आसानी से घर बैठे आराम से ई पास बना सके। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप अपने ब्राउज़र को ओपन कर लें और वहाँ पे आपको e pass jharkhand dot N I C dot in की वेबसाइट में जाना है। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा और वहाँ से आपको सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट में अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। आप जहाँ से जिस डिस्ट्रिक्ट से पास बनाना चाह रहे हैं तो उसे सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे रजिस्टर हेयर पर क्लिक करें। मोबाइल नंबर और कंफर्म मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको इंटर पासवर्ड हेयर में आपको पासवर्ड डालना है, जो कि कम से कम छः अंक का होना चाहिए और उसमें आपको कैपिटल लेटर में ए से जेड तक कोई भी एक होना चाहिए और उसमें आपका स्मॉल लेटर में भी ए से जेड तक लेटर होना चाहिए और आपका नंबर भी होना चाहिए और उसमें कुछ सिंबल भी होना चाहिए। उदाहरण के लिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ कि जैसे ए मेरा कैपिटल लेटर हो गया, बाकी मैं स्मॉल लेटर दिया हूँ और एक सिंबल दे दिया हूँ और बाकी नंबर दे दिया हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पासवर्ड डाल लेता हूँ और सबमिट करता हूँ। सबमिट करने के बाद आपके सामने इस टाइप का मैसेज आएगा, you have successfully register, kindly login and apply for e pass. उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो नंबर रजिस्टर किया वो आपका ऊपर में आ जाएगा। पासवर्ड डालें और बगल में आपका दिए गए कैप्चा को आप यहाँ नीचे में फिल कर लें और लॉगिन पर क्लिक करें। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यूज़र प्रोफाइल आपका खुल जाएगा। वहाँ पे आप अपना नाम डालें जिसके नाम से पास बनाना चाहते हैं और उसके बगल में आप इसका डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लें, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। मैं फ़िलहाल यहाँ पे उसी तरह आपको एक पास जनरेट करके दिखा रहा हूँ, डमी पास। चलिए मैं यहाँ नाम, फादर नेम भी आप यहाँ पे डाल लें। नीचे में आप जो मोबाइल नंबर से रजिस्टर किया वो ऑटोमेटिक आपका मोबाइल नंबर शो होगा और फिर आप अपना एड्रेस को डालें। फिर आप अपना स्टेट सेलेक्ट करें और पिन कोड डालें। तो मैं यहाँ फ़िलहाल झारखण्ड सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और यहाँ से मैं डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर ले रहा हूँ रांची, और आप पिन कोड डाल लें। चलिए मैं यहाँ कुछ भी डाल देता हूँ, मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। और सेव करें। प्रोफाइल सेव सक्सेसफुली आ जाएगा। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पे परसेंटेज आपका बढ़ गया है और आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और यहाँ से आप voter card, Aadhaar card, PAN card, driving licence कुछ भी आप चुन लें पहचान के लिए आईडी प्रूफ में, और वहाँ पे उसका नंबर डाल दें। तो मैं यहाँ आधार कार्ड चुन के आधार नंबर डाल दे रहा हूँ और सेव कर दे रहा हूँ। तो रिकॉर्ड अपडेटेड आ रहा है। यहाँ पे आपका प्रोसेस हंड्रेड परसेंट हो गया है। उसके बाद आपको इधर साइड में आप डैशबोर्ड के नीचे प्रोफाइल के नीचे ई पास वाले ऑप्शन में अप्लाई फॉर न्यू पास करें और यहाँ से आप select approving district for e pass, किस डिस्ट्रिक्ट से आप अप्रूव कराना चाहते हैं। तो मैंने रांची डाला था और रांची से मैं ही अप्रूव कराना चाह रहा हूँ, रांची से ही मुझे कहीं जाना है। तो यहाँ से आप देखिए गोइंग आउटसाइड झारखण्ड, क्या आप झारखण्ड से बाहर जाना चाहते हैं या फिर आप अपने डिस्ट्रिक्ट से बाहर जाना चाहते हैं और झारखण्ड के अंदर ही रहना चाहते हैं, या फिर आप अपने डिस्ट्रिक्ट के ही अंदर रहना चाहते हैं, या फिर आप बाहर से झारखण्ड में प्रवेश करना चाहते हैं। तो जो भी है उसको आप यहाँ से सेलेक्ट करके सेव करें। उसके बाद आप यहाँ पे अपना करंट एड्रेस डाल लें और फिर आप स्टेट सेलेक्ट करें और यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करें, विजिटिंग डिस्ट्रिक्ट मैंने जहाँ पे आपको जिस डिस्ट्रिक्ट में जाना है। तो मैं यहाँ फ़िलहाल दुमका सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। आप यहाँ पे जो एड्रेस विजिट करना चाहते हैं वहाँ पे आप डाल लें। और यहाँ पे आपको टोटल सत्रह टाइप की कैटेगरी दिखाई देगा, जैसे कि आप डीलर हैं या फिर आप पेट्रोल पंप के मालिक हैं या काम करते हैं, या फिर आपके पास कोई सब्जी उब्जी का फल उल फ्रूट या फिर स्वीट का शॉप है, या फिर आप ढाबा या रेस्टोरेंट में काम करता है या मालिक है, कुछ भी आप देख के यहाँ से डालने बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएगा। या फिर आप कुछ सामान खरीदना जा रहे हैं। तो दोस्तों ध्यान में रखने की बात है कि बायर ऑफ परमिटेड गुड्स आप यहाँ करते हैं या वन वे या फिर विजिट एंड रिटर्न, आपको सिर्फ जाना है या जाके वापस आना है करते हैं। तो यहाँ से आप जिस डेट को में जाना चाहते हैं उस डेट को सेलेक्ट कर लें और नीचे में आप टाइम को सेलेक्ट कर लें कितने बजे से आप जाना चाहते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ आठ सेलेक्ट किया तो ग्यारह ऑटोमेटिक आ गया है, अब नौ सेलेक्ट किया तो बारह आ जा रहा है, मतलब तीन घंटे का आपको टाइम मिलेगा। कोई भी सामान खरीदने जा रहे हैं जो कि लॉकडाउन में छूट है तो यहाँ पे मिलेगा आपको। अगर आप मैरिज में जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको 24 आवर का टाइम दिया जाता है। आप जिस डेट में जा रहे हैं उसी डेट में आपको रिटर्न आना है, आ, उसी डेट में आप रिटर्न आ सकते हैं। या फिर आप कहीं पे आपका कोई दुकान है या फिर दुकान का ऑनर है, आप काम करते हैं तो वहाँ से आप देख सकते हैं कि सत्ताईस जब तक लॉकडाउन है तब तक आप सेलेक्ट करके पास बना सकते हैं। तो यहाँ से आप कब जा रहे जाने का टाइम डाल दें कि कब आप निकलते हैं और कब आपको वापस आना है, उस टाइम के अंदर ही आपको आना है। उसके बाद नीचे में आपको टाइप ऑफ व्हीकल सेलेक्ट करना कि टू व्हीलर है या फोर व्हीलर है। जैसे मैं यहाँ टू व्हीलर डाल दे रहा हूँ तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें जो इंक्लूड पैसेंजर है वो वन ही है टू व्हीलर में। और आप जैसे ही फोर व्हीलर करते हैं तो इसमें पैसेंजर थ्री आ रहा है और इसमें पैसेंजर का नाम लिखने के लिए भी आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे आप जो भी पैसेंजर है उसका आप नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। दोस्तों पैसेंजर का नाम लिखने के बाद आप कॉमा देके इसे सेपरेट कर सकते हैं या फिर आप सीरियल नंबर से भी लिख सकते हैं। पैसेंजर के नाम के आगे वन टू थ्री फोर इत्यादि लगा के लिख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे में व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर में गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको डाल देना है। जो भी आपका गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर है ऑनर बुक में जिस गाड़ी से आप ट्रैवल करना चाहते हैं वहाँ पे आपको उस गाड़ी का नंबर डाल देना है। और गाड़ी का नंबर डालने के बाद आपको डिक्लेरेशन में बहुत सारे बॉक्स मिलेगा। आप इन बॉक्स को बढ़िया से पहले ध्यान से पढ़ लें और उसमें आपको चेक लगाना है कि आपका जो भी इंफॉर्मेशन है वो करेक्ट है या नहीं है, आप कोविड से पॉजिटिव नहीं है और आप मास्क का प्रयोग करें, फिर आप सोशल डिस्टेंसिंग का प्रयोग करें। इस टाइप का बहुत सारा आपको डिक्लेरेशन मिलेगा, आप सभी को पढ़ लें और उसमें क्लिक करें और फिर आप एग्री एंड प्रोसीड पर क्लिक करें। तो क्लिक करने के बाद सब कुछ अगर सही रहा तो आपके सामने your certificate for e pass generate successfully का मैसेज आएगा और आपको फिर वही प्रोफाइल के नीचे ई पास वाले ऑप्शन में जा कर के आपको डाउनलोड ई पास वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। तो उसमें आपको आपके सामने एक नई विंडो खुल जाएगी, वहाँ पे आपका जो भी ट्रेवल डिटेल है वो दिखाई देगा और आप बगल में देखिएगा एक्शन में तो वहाँ से आपको व्यू का ऑप्शन आएगा, उसमें जैसे क्लिक करते हैं तो आपका ई पास आपके सामने खुल जाएगा। आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपका ई पास बन के रेडी है और आप नीचे में इस ई पास को प्रिंट दिस सर्टिफिकेट का ऑप्शन दिया है, इसमें आप क्लिक करके ई पास को प्रिंट कर सकते हैं या फिर आप इसे पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सभी अपने दोस्तों तक इसे दोस्तों तथा रिश्तेदारों तक इस लॉकडाउन की घड़ी में इसे शेयर करें ताकि सभी को कुछ हेल्प मिल सके, सभी लोग घर बैठे ई पास बना सके और परेशानी से बच सके। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।